दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे दिल्ली और राजस्थान की टीम के बीच में जो आईपीएल 2022 का मैच होने वाला है, इसको कवर करेंगे। तो वीडियो आप लोग कंप्लीट ज़रूर से वॉच करना। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के प्लेयर बैटल दिखाऊंगा, यानी कि बैट्समैन वर्सेस बॉलर्स का हम लोग मैचअप देखने वाले हैं कि भाई कौन सा बॉलर किस बैट्समैन को आउट कर सकता है या फिर कौन सा बैट्समैन किस बॉलर के सामने आपको रन्स करता हुआ दिखेगा। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी और इन्हीं चीज़ों के ऊपर मैं इस वीडियो के अंदर स्पेशली फोकस करने वाला हूँ। तो आप लोगों से इतनी सी रिक्वेस्ट है कि यार वीडियो कंप्लीट वॉच करना, क्योंकि कंप्लीट वीडियो वॉच करोगे और एक एक प्लेयर की प्लेयर बैटल अगर आपने अच्छे से समझ ली तो आप लोग डेफिनेटली अपना खुद का बहुत बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना लोगे। और कल के मैच की बात करूँ तो देखो, कल का मैच तो भाई बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड गया था, because MI की टीम और चेन्नई की टीम दोनों टीम्स के बैटिंग से इतनी उम्मीदें हमें नहीं थी कि यार इतना बेकार वो खेलेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ें हो जाती कभी कभी, एक दो मैचेज ऐसे होते जो शायद आपको ऐसे देखने को मिल जाए, लेकिन फिर भी अपनी टीम ने देखो ऑन एन एवरेज परफॉर्मेंस किया था। मैं फालतू क्या बाबाजी या नहीं करूँगा कि भाई मैंने ये कर दिया वो कर दिया। एवरेज परफॉर्मेंस अपनी टीम ने किया था because match जो है वो अनएक्सपेक्टेड था, ऐसी चीज़ें हमने एक्सपेक्ट नहीं करके चली थी। लेकिन दोनों टीम्स की बैटिंग काफ़ी ज़्यादा हमें ख़राब देखने को मिली थी, तो वो चीज़ें एक दो मैचेस में हो जाती तो उनको आप लोग साइड करके अभी इस मैच के ऊपर फोकस करना। तो पूरे आपको मैचअप्स बताऊंगा भाई, एक एक मैचअप एक एक बैट्समैन का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। दिल्ली की टीम की बात करें, छः मैच में से अपने तीन मैच वोन कर चुकी है। राजस्थान की टीम अपने छः मैच में से चार मैच यहाँ पे वोन कर चुकी है। तो डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। आगे जिस मैच की वीडियो अपलोड होगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और हर मैच की वीडियो के अंदर आपको मैचअप्स मिलने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक कर देना, because आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। Telegram Channel के साथ में ज्वाइन नहीं हुए तो भाई हो जाना, because final team या फिर टॉस के बाद की जो भी फाइनल टीम या फिर वीडियो के बाद की जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होगी आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए सबसे ऊपर, या फिर comment सेक्शन में जाओगे तो सबसे ऊपर आपको टॉप में एक पिंड comment मिलेगा, वहाँ पे लिंक है भाई, ज्वाइन कर लेना। वहाँ से ज्वाइन ना कर पाओ तो भाई डिस्क्रिप्शन में जाना इसी वीडियो के, वहाँ पर भी आपको Telegram Channel का लिंक मिलेगा, तो सिंपली वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। ज़रूर से ज्वाइन कर लेना भाई, फाइनल टीम और वीडियो के बाद की इंपॉर्टेंट अपडेट्स अगर कोई भी आएगी तो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। यहाँ देखो मैचअप्स की बात करूंगा मैं, एक एक जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा सभी के मैचअप्स दिखाऊंगा, तो ध्यान से वीडियो देखना और एक एक चीज़ आपको यार समझते हुए चलना है। नोट कर लेना भाई इन चीज़ों को, क्योंकि कहीं पे भी आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सबसे पहले डेविड वार्नर की बात करते हैं, जो डीसी की साइड से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। अब देखो यहाँ पे जो मैंने येलो कलर में बोल्ड कर रखा है, इन चीज़ों के ऊपर थोड़ा सा फोकस करना। वार्नर ओपन करना आएंगे डीसी की साइड से, जहाँ पे ट्रेंट बोल्ट आरआर की साइड से आपको स्टार्ट इनके स्ट्राइकर बॉलर मिलेंगे, यानी कि जो फर्स्ट ओवर में बॉलिंग करते हुए आपको दिखेंगे। और वार्नर के अगर स्टैट्स देखोगे, ट्रेंट बोल्ट के सामने 45 बॉल में 38 रन है और दो बार आउट हो चुके हैं। उसके बाद में इनकी साइड से सेकंड ओवर लेके आएंगे भाई प्रसिद्ध कृष्णा, जिन्होंने डेविड वार्नर को 14 बॉल में एक बार आउट कर रखा है और सिर्फ 15 रन दिए हैं। यूजी चहल के सामने भी एक बार आउट हो चुके हैं, रविचंद्रन अश्विन के सामने पांच बार आउट हो चुके हैं। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट आपको प्लेयर बैटल मिलेगी वो सबसे पहले तो वार्नर वर्सेज बोल्ट के बीच में आपको देखने को मिलेगी। अगर ये बोल्ट से बचते हैं तो मान लीजिए प्रसिद्ध कृष्णा फिर आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, यहाँ पे इनके विकेट जाने के चांसेस है। और मुझे जहाँ तक दिखता है कि डेविड वार्नर के सामने शायद आज के मैच में अगर राजस्थान की टीम थोड़ा सा माइंड गेम खेलना चाहे तो यहाँ पे रविचंद्रन अश्विन का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि देखो वार्नर है भाई लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन और रविचंद्रन अश्विन है right arm off break bowling करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा कि राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने थोड़ा सा स्ट्रगल कर सकते हैं, क्योंकि पांच बार अश्विन वार्नर को आउट कर चुके हैं। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहली जो बैटल रहेगी वो वार्नर वर्सेस बोल्ट के बीच में देखने को मिलेगी, उसके बाद में वार्नर वर्सेस प्रसिद्ध कृष्णा, फिर मैं नीचे जाऊँ तो वार्नर वर्सेस रविचंद्रन अश्विन। बाकी चहल के सामने इन्होंने अच्छे खासे रन्स कर रखे, उतनी बार ये आउट भी नहीं हुए। तो ये तो बात हुई भाई डेविड वार्नर के बारे में। एक चीज़ आपको और बता दूं, इस वीडियो के जस्ट बाद में आपको एक सेकंड वीडियो और मिलेगी इसी मैच के ऊपर, जहां पे मैं आपको इन्हीं प्लेयर्स के कुछ एक इंपॉर्टेंट स्टैट्स बताऊंगा, यानी कि कुछ अलग स्टैट्स बताऊंगा, और ये दोनों वीडियोज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। दोनों वीडियो के स्टैट्स एक दूसरे से रिलेट करेंगे और दोनों को समझ के अगर टीम कॉम्बिनेशन आपने बनाया तो डेफिनेटली आपकी टीम बहुत बढ़िया पोजीशन पर जाएगी, बहुत बढ़िया आप लोग एक रैंक लेके आ पाओगे। तो दोनों वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। अब यहाँ पे जो प्लेयर आपको मिलेगा वो रहेगा पृथ्वी शॉ। देखो पृथ्वी शॉ का मैंने आपको हर मैच के वीडियो में एक चीज़ बोली कि यार ये जितने रन्स करते हैं छः ओवर के पावर प्ले के अंदर करते हैं, और छः ओवर का जब पावर प्ले ख़त्म होता तो लगातार आपको जो दो दो से तीन ओवर देखने को मिलेंगे, यानी कि सेवन्थ एट्थ या फिर नाइन्थ ओवर तक इनका विकेट चला जाता है। क्योंकि पावर प्ले के बाद में भाई इनके बस की बात नहीं होती कि बड़ी हिटिंग कर पाए, क्योंकि आपको पता है कि पावर प्ले में तो सिर्फ दो ही जो प्लेयर होते हैं वो भैया तीस यार्ड सर्कल के बाहर होते हैं, तो वहाँ पर ये ईजिली रन्स कर लेते हैं। उसके बाद में इनका विकेट जाना लगभग कन्फर्म होता है। लास्ट मैच में आपने देख लिया होगा। तो यहाँ पर देखो Prithvi Shaw versus Trent Boult, देखने में बड़ा मज़ा आएगा भाई। ट्रेंट बोल्ट तीन बार आउट कर चुके हैं केवल अट्ठारह बॉल्स के अंदर पृथ्वी शॉ को। तो सबसे जो आज की इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल रहेगी वो Prithvi Shaw versus Trent Boult के बारे में हमें देखने को मिलने वाली है। मैक्सिमम चांस है कि बोल्ट यहाँ पर विकेट भाई निकाल देंगे। पृथ्वी शॉ की अगर मैं बात करूँ, प्रसिद्ध कृष्णा के सामने एक बार आउट हो चुके हैं, यूजी चहल के सामने दो बार आउट हो चुके हैं, अश्विन भी इनको एक बार आउट कर चुके हैं। तो आज के मैच में अगर मैं इन मैचअप्स को देखूँ तो भाई पृथ्वी शॉ के बल्ले से रन निकलने की उम्मीद हमें काफ़ी कम रहेगी। अब देखो पंद्रह बीस रन यार अगर कोई प्लेयर कर देगा तो अब आप लोग ये मत बोलना कि भाई ये क्या मैचअप्स थे। देखो इतने रन यार कोई भी प्लेयर कर सकता है, हर बॉल अच्छी नहीं गिर सकती बॉलर की साइड से भी, तो ऐसी बॉल भी हो सकती है जिस पे पृथ्वी शॉ यार थोड़े बहुत रन भी कर दे। लेकिन मैचअप्स देखने में हमें मज़ा आएगा। हम तो आपको देखो सिर्फ भाई स्टैट्स प्रोवाइड करवा सकते हैं, स्टैट्स के अकॉर्डिंग जो चीज़ें हो सकती है वो आपको बता सकते हैं, बाकी ना तो कोई वापस आके बैटिंग कर सकता ना हम बॉलिंग करवा सकते। तो Trent Boult versus Prithvi Shaw, उसके बाद में यूजी चहल का भी शायद इनके सामने यूज़ होगा, लेकिन यूजी चहल जब तक आएंगे और तब तक अगर पृथ्वी शॉ का विकेट नहीं गया तो भाई फिर तो ये रन्स कर देंगे। तो Trent Boult versus Prithvi Shaw, ये बैटल देखने में अपने को ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है। नीचे आओगे सरफराज खान की बात करते हैं। अब सरफराज की बात करूँ, उतने ज़्यादा देखो बॉल्स इन्होंने किसी बॉलर के सामने नहीं खेला कि बाकी चहल के सामने एक बार आउट हो चुके हैं चार बॉल के अंदर, अश्विन के सामने भी एक ही बॉल खेली और जिस पे ये अपना विकेट दे चुके हैं। और सरफराज खान देखो वन डाउन बैटिंग करने आएंगे तो आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल ऑप्शन बन सकते हैं। अगर ये थोड़ा सा देखो टिक के बैटिंग करेंगे, थोड़ा सा संभल के बैटिंग करेंगे तो भाई डेफिनेटली सरफराज के बल्ले से आपको थोड़े बहुत रन तो डेफिनेटली ज़रूर देखने को मिलेंगे और वो इनके तीस पैंतीस जो चालीस रन हो सकते हैं ना वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं।
तो सरफराज खान को आज के मैच में आप लोग एज ए डिफरेंशियल पिक अपनी टीम में अगर जगह देना चाहो तो भाई डेफिनेटली दे सकते हो। बाकी इनकी बैटल चहल के सामने रहेगी और अश्विन के सामने रहेगी, जो आपको पता है कि छः ओवर के पावर प्ले के बाद ही शायद आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। बाकी रविचंद्रन अश्विन का यूज़ शायद पावर प्ले में भी किया जा सकता है वार्नर के अगेंस्ट, ये बात आप लोग ध्यान रखना। नीचे पंत की बात करता हूँ, चहल के सामने एक बार आउट हो चुके हैं, अश्विन के सामने भी एक बार आउट हो चुके हैं। तो यहाँ पे भैया आज के मैच में तो अश्विन आपको हर जगह दिख रहे हैं। ऋषभ पंत के अगेंस्ट भी भाई, सरफराज खान के अगेंस्ट भी, पृथ्वी शॉ के अगेंस्ट भी अश्विन आपको मिल जाएंगे, ट्रेंट बोल्ट के अगेंस्ट भी आपको रविचंद्रन अश्विन मिलेंगे। तो रविचंद्रन अश्विन प्लस यहाँ पे सरफराज खान, ये दो प्लेयर आज के मैच में मेरे हिसाब से आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल ऑप्शन ज़रूर बनेंगे। पंत की बात करें चहल के सामने तो देखो इनका सामना डेफिनेटली होने वाला है, बिकॉज ये सेकंड डाउन बैटिंग करने आएंगे और चहल आपको पता है कि स्पिन करेंगे तो मिडल ओवर के अंदर ये बॉलिंग कंफर्म करेंगे। तो वहाँ पे चहल वर्सेस पंत हमें देखने को मिलेगा या फिर चहल वर्सेस सॉरी पंत वर्सेस आपको अश्विन ज़रूर से देखने को मिलेगा। अब किसको ये अपना विकेट देंगे भाई वो तो मैच स्टार्ट होगा तब पता लगेगा, लेकिन मैक्सिमम चांसेज है कि इन दोनों बॉलर्स में से कोई एक ऐसा हो सकता है जो यहाँ पे पंत का विकेट ज़रूर से निकाल लेगा। अब नीचे ये जोस बटलर की बात करते हैं। अब देखो जोस द बॉस की अगर मैं बात करूँ तो यार आप नहीं सोच के चल सकते कि जोस बटलर किस प्रकार की बैटिंग करके चला जाए, क्योंकि लास्ट मैच में भी उम्मीदें थी कि इनका विकेट शायद जल्दी निकल जाएगा, लेकिन वहाँ पे इन्होंने थोड़ी सी टिक के बैटिंग करी थी और बाद में आपको पता है कि भाई एक बार सेट होने के बाद में जोस बटलर सामने कोई बॉलर हो इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फिर ये तगड़ी हिटिंग करते हैं भाई किस भी लेवल का बॉलर क्यों ना हो। तो यहाँ पर देखोगे तो ठाकुर के सामने दो बार आउट हो चुके हैं फिफ्टी सेवन बॉल्स के अंदर। खलील के सामने देखो यहाँ पर दो ए, एक बार आउट हो चुके हैं, पंद्रह बॉल में बीस रन कर रखे। कुलदीप के अगेंस्ट पैंतीस में छत्तीस है, दो बार आउट हो चुके हैं। तो जहां तक उम्मीदें दिख रही है, अगर यहाँ पे दिल्ली की टीम थोड़ा सा माइंड गेम खेलना चाहिए अगर स्टैट्स के अकॉर्डिंग, या फिर मैं ये कहूँ कि भाई मैचअप्स के अकॉर्डिंग अगर चले तो शायद जोस बटलर के अगेंस्ट एक बार कुलदीप यादव का यूज ज़रूर किया जा सकता है। अब देखो उस चीज़ की कंफर्मेशन तो नहीं होती कि भाई कुलदीप विकेट निकाल ही ले, ना भी निकाले बट एक बार एटलीस्ट ट्राई किया जा सकता है, क्योंकि आप एक एक परसेंट आप लोग चांस क्रिएट करके देख सकते हो, क्योंकि बटलर जैसे बैट्समैन का अगर आपको विकेट मिल गया भाई स्टार्टिंग के अंदर तो आप लोग लगभग लगभग मैच के अंदर आ जाओगे। और अगर बटलर का विकेट जल्दी नहीं निकाला चार से पाँच ओवर में तो बटलर भाई कैसी हालत करेंगे फिर सामने वाली टीम के बॉलर्स की, वो आप लोग रिसेंटली मैचेस में भी देख चुके होंगे। तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि अगर यहाँ पे ठाकुर या फिर खलील को विकेट ना मिले तो एटलीस्ट फोर्थ या फिर थर्ड ओवर के अंदर एटलीस्ट एक ओवर तो कम से कम कुलदीप यादव से करा के ज़रूर से देख लेना चाहिए। देवदत्त पडिक्कल की बात करूँ, ठाकुर के सामने उतने बढ़िया स्टैट्स नहीं है तो देवदत्त पडिक्कल वर्सेस शार्दुल ठाकुर देखने में इंटरेस्ट आएगा। उन्नीस बॉल में तीन बार ठाकुर देवदत्त पडिक्कल का विकेट निकाल चुके हैं। मुस्तफिजुर के सामने भी एक बार आउट हुए, बाकी के बॉलर्स के सामने अब तक नहीं खेले हैं। तो भाई देवदत्त पडिक्कल वर्सेस शार्दुल ठाकुर देखने में बड़ा इंटरेस्ट आएगा, लेकिन देवदत्त पडिक्कल थोड़े से टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, शायद इतना ईजिली ठाकुर को ये अपना विकेट ना दे। बाकी क्रिकेट है भाई देखो हो कुछ भी सकता है। बाकी मैचअप्स के अकॉर्डिंग तो देवदत्त पडिक्कल वर्सेस शार्दुल ठाकुर हमें देखने में इंटरेस्ट आएगा कि पडिक्कल यहाँ पे ठाकुर के सामने किस प्रकार की बैटिंग कर पाएंगे।
उसके बाद में संजू सैमसन की बात करूँ, ठाकुर के सामने एक बार आउट हुए, अक्षर पटेल के सामने दो बार। अब संजू सैमसन वन डाउन पे भी बैटिंग कर सकते हैं या फिर भैया सेकंड डाउन भी आ सकते हैं। अगर ये वन डाउन नहीं आएंगे तो फिर मैक्सिमम चांस है कि आपको शायद यहाँ पे Karun Nair one down batting करते हुए दिखेंगे। अब वो तो भाई देखना पड़ेगा कि कौन किस पोजीशन पे बैटिंग करने आएगा। अक्षर पटेल के सामने तो इनका सामना ज़रूर होगा, लेकिन संजू सैमसन एक काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है और अगर इनको रन्स करने हैं ना भाई, इनको थोड़ा सा टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी। ये थोड़ा सा ओवर अटैकिंग के ऊपर फोकस कर रहे हैं, ज़्यादा अटैकिंग के ऊपर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन बीच बीच में अगर अटैक करें या फिर थोड़ा सा टिक के भी खेलेंगे तो डेफिनेटली रन्स बड़े कर सकते हैं। अब ये ओवर अटैकिंग पे जाते हैं, हर बॉल पे लगभग हिट करने की कोशिश होती है तो भाई कोई भी बैट्समैन हो वहाँ पे विकेट निकल ही जाता है। तो ये चीज़ संजू सैमसन को थोड़ा सा समझ के चलनी पड़ेगी। नीचे ये सिमरन हिटमायर की बात करते हैं। अब आप लोग यहाँ पे सिमरन हिटमायर को देखोगे तो हिटमायर देखो आपको थर्ड डाउन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे, मैक्सिमम चांस है। खलील के सामने एक बार आउट हो चुके हैं, मुस्तफिजुर के सामने एक बार और कुलदीप के सामने एक बार आउट हो चुके हैं। अब देखो सिमरन हिटमायर थोड़ा सा नीचे बैटिंग करने आएंगे तो इनका विकेट भाई किसी भी बॉलर के अगेंस्ट जा सकता है। मैं ये कंफर्म नहीं कह सकता कि भाई खलील ही विकेट निकालेगा या फिर मुस्तफिजुर या फिर कुलदीप, इनमें से कोई भी बॉलर हो सकता है जो हिटमायर का विकेट निकाल ले, because Hetmyer नीचे बैटिंग करने आएंगे और वहाँ पर किसी भी बॉलर के अगेंस्ट इनका विकेट जा सकता है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखना। बाकी जो आपको प्लेयर बैटल मैंने ये दे रखी है, इसको ऊपर थोड़ा सा फोकस करके चलना। करुण नायर की बात करूँ उतनी ज़्यादा नहीं खेले भाई इन बॉलर्स के सामने। अक्षर पटेल के सामने दो बार आउट हो चुके हैं पंद्रह बॉल में, तो यहाँ पे करुण नायर वर्सेज अक्षर पटेल देखने में इंटरेस्ट आएगा। जैसे ही करुण नायर बैटिंग करना है भाई अक्षर पटेल आपको बॉलिंग करते हुए कन्फर्म यहाँ पे दिखेंगे। तो ये जो बैटल रहेगी करुण नायर वर्सेज अक्षर पटेल, ये हमें देखने में बड़ा मज़ा आएगा। तो आज के मैच में देखो बहुत सारी आपको प्लेयर बैटल्स मिलेगी। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की मैंने बता दिया। डेविड वार्नर का देखोगे तो बोल्ट के सामने, कृष्णा के सामने, चहल और अश्विन के सामने। अश्विन का मेरे हिसाब से यूज़ ज़रूर करना चाहिए। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ राजस्थान की टीम को डेविड वार्नर के अगेंस्ट, अगर डेविड वार्नर का विकेट जल्दी लिया तो भाई बात बन जाएगी। Prithvi Shaw versus Trent Boult देखने में मज़ा आएगा, किस प्रकार की बैटिंग कर पाते हैं। नीचे आओगे तो यहाँ पे मैं आपको लेके चलूँगा तो यहाँ पे देखो जोस बटलर वर्सेज मैं बात करूँ कुलदीप यादव, देखने में बड़ा मज़ा आने वाला है। नीचे आओगे देवदत्त पडिक्कल वर्सेस शार्दुल ठाकुर देखने में मज़ा आएगा। नीचे आओगे तो भाई यहाँ पे देखो संजू सैमसन वर्सेस अक्षर पटेल रहेंगे। सिमरन हिटमायर का तो मैं क्या क्या ही बोलूँ, इनका तो देखो हिटिंग वाले प्लेयर भाई किसी के अगेंस्ट में विकेट जा सकता है। करुण नायर वर्सेस अक्षर पटेल, ये हमें देखने को मज़ा आएगा। अब देखो बहुत सारी प्लेयर बैटल रहेगी जो आज के मैच में काफ़ी इंटरेस्ट आपको देने वाली इस मैच में, तो ध्यान से एक एक प्लेयर की रीड करना और नोट कर लेना अगर आपको दिक्कत आए तो, क्योंकि नोट करने के बाद में चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएगी। आप लोग अच्छे से सोच समझ के अपना टीम कॉम्बिनेशन यहाँ पे इनको देख के क्रिएट कर पाओगे। अभी एक टीम कॉम्बिनेशन मैं आपको दिखा देता हूँ भाई किस प्रकार से आप लोग अपना टीम बना सकते हो। तो अभी देखो यहाँ पे अगर मैं कॉमन टीम की बात करूँ तो सबसे पहले तो जोस बटलर, संजू सैमसन और ऋषभ पंत तीनों को टीम में रख सकते हो। बैटिंग सेक्शन में आओगे तो भाई यहाँ पे देखो डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ, दोनों को टीम में रख सकते हो। बिल्कुल कॉमन टीम की पहले मैं बात करूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन में आओगे तो अक्षर पटेल को टीम में रख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में आओगे तो यहाँ पे यूजी चहल, कुलदीप यादव और ट्रेंट बोल्ट को टीम में रख सकते हो। अभी देखो आपकी टीम में कितने प्लेयर आ चुके हैं भाई, नौ प्लेयर आ चुके हैं। फिर भी यहाँ पे नोटिस करोगे तो अब आपके पास में दो ऑप्शन है, ओबेड मकोई की ऑप्शन है, शार्दुल ठाकुर, खलील अहमद की ऑप्शन है, मुस्तफिजुर की ऑप्शन है। बैटिंग सेक्शन में एटलीस्ट आपको एक प्लेयर को पिक करना जहाँ पे आप लोग हिटमार या फिर देवदत्त पडिक्कल के साथ में जा सकते हो। लेकिन थोड़ा सा डिफरेंशियल जाने के लिए आप देखो बॉस, अगर आप लोगों ने टीम की कॉम्बिनेशन क्रिएट करना है तो किसी प्लेयर पे तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा। अगर आप लोग पृथ्वी शॉ को या फिर डेविड वार्नर को टीम में रखोगे, मैं एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ, तो आप लोग किसी अदर प्लेयर को भी तो यार ड्रॉप कर रहे हो। अब इनमें से मान लीजिए मैंने पृथ्वी शॉ को ड्रॉप करके मैंने पडिक्कल को रख लिया, तो एटलीस्ट मुझे पृथ्वी शॉ की जगह पडिक्कल तो मिल गया ना, तो भाई ये भी तो पृथ्वी शॉ के जितने रन तो कर सकता है। तो ये चीज़ें आपको सोचनी है, कॉम्बिनेशन आपका बिल्कुल कॉमन नहीं होना चाहिए आज के मैच में। यहाँ पे आपको मैं बता रहा हूँ कि भाई देखो रविचंद्रन अश्विन आज के मैच की अच्छी डिफरेंशियल ऑप्शन बनेंगे, शार्दुल ठाकुर के स्टैट्स बढ़िया, लेकिन आप लोग क्या कर सकते हो। अब देखो आप लोगों ने अगर यहाँ पे पिक कर लिया भाई जोस बटलर को और यहाँ पे आपने पिक कर लिया देवदत्त पडिक्कल को, तो ध्यान रखना फिर आप लोग शार्दुल ठाकुर को भाई अपनी टीम में नहीं रख सकते हो, क्योंकि आप लोग नहीं चाहोगे कि यार फिर उन दोनों बॉलर, इन दोनों बैट्समैन का विकेट जो है वो यहाँ पे फिर शार्दुल ठाकुर निकाले, वो आप लोग मेरे हिसाब से बिल्कुल नहीं चाहोगे। तो अगर इन दोनों प्लेयर्स के साथ में आप अपनी टीम में जाने वाले तो फिर शार्दुल ठाकुर को ड्रॉप करके आपको रिस्क लेना ही पड़ेगा। अगर आप लोग इनमें से किसी एक प्लेयर को ड्रॉप कर रहे हो तो फिर आप लोग शार्दुल ठाकुर को अपनी टीम में ले सकते हो। तो ये चीज़ें रहेंगी, थोड़ा सा सोच समझ के आपको टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करना पड़ेगा। बाकी मेरी जो फाइनल टीम रहेगी आपको टॉस होने के बाद में Telegram Channel पर मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाओगे तो सबसे ऊपर टॉप में पिंड comment है, वहाँ पे मिल जाएगा, सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। आगे भी आपको आईपीएल के हर मैच की वीडियो मिलेगी, पूरे स्टैट्स आपको मिलने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से ऑन कर लेना। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और इस मैच में आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।